नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, ऑपरेशन नहीं बल्कि इन घरेलू उपायों से निकालें पित्त की पथरी को बाहर। जी हाँ, बहुत जल्दी आराम मिलेगा। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपने स्वास्थ्य का बहुत ज़्यादा ध्यान रखते हैं और इसी वजह से वो कभी बीमार नहीं होते हैं और जीवन भर निरोग रहते हैं। आजकल कुछ एक बीमारियां ऐसी हैं जो थमने का नाम ही नहीं ले रही हैं। भले ही साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है, लेकिन ये बीमारियां बढ़ती ही जा रही हैं। इन्हीं बीमारियों में से एक है पित्त यानी कि गाल्ड ब्लैडर की पथरी। इन्हीं में से एक है पित्त की पथरी। आप हर दूसरे इंसान से सुन सकते हो कि वो इस बीमारी से ग्रस्त है। ज़्यादातर लोग पित्त की पथरी को सर्जरी की मदद से निकलवाते हैं, लेकिन आज हम आपको पित्त की पथरी को निकालने के लिए कुछ एक घरेलू उपाय बता रहे हैं। चलिए जानते हैं क्या हैं वो उपाय। जब पित्त में पथरी हो जाती है तो पेट के दाएं हिस्से में असहनीय दर्द होता है और लोग इस दर्द की वजह से तुरंत डॉक्टर से ऑपरेशन करवाने और लोग इस दर्द से राहत पाने के लिए तुरंत ऑपरेशन करवा के पथरी को निकलवा देते हैं। ऑपरेशन से भविष्य में व्यक्ति की पाचन शक्ति भी काफ़ी कमज़ोर हो जाती है। पित्त की पथरी को बाहर निकालने के लिए कुछ एक घरेलू उपाय हम आप सभी को बता रहे हैं, जिनके सहारे आप पित्त की पथरी को आसानी से बाहर निकाल सकते हैं। पथरी से निजात पाने के लिए आप सबसे पहले अपनाएं कुछ एक घरेलू उपाय, जिनमें से है सेब का जूस और सिरका प्रमुख। सेब में फोलिक एसिड पाया जाता है जो पथरी को गलाने में काफ़ी सहायक होता है। 5 दिन सेब का जूस पीने से आपको पथरी की समस्या से निजात मिल सकती है। इसके अलावा आप एक गिलास सेब के जूस में एक चम्मच सिरका मिलाकर भी पी सकते हैं। इससे भी पथरी की समस्या से निजात पाई जा सकती है। इसके बाद है नाशपाती का जूस। पथरी की समस्या से निजात पाने के लिए एक गिलास गर्म पानी में एक गिलास नाशपाती का जूस और शहद मिलाएं और इस जूस का दिन में 3 बार सेवन करें, जरूर लाभ होगा आपको। इसके अलावा चुकंदर, गाजर और खीरे का प्रयोग। एक चुकंदर, एक खीरा और 4 गाजर का जूस बना लें। इस जूस का सेवन दिन में 2 बार करें, इससे पथरी बाहर निकल जाती है। इसके अलावा पुदीने का प्रयोग। पुदीने में तारपीन तत्व पाया जाता है जो पथरी को गलाने में मदद करता है। एक गिलास पानी उबाल लें और उसमें पुदीने की पत्तियां डालें और पानी को ठंडा करके उसमें शहद मिलाएं और दिन में 2 बार पिएं। ध्यान रखें कि जब भी आप पूरे डे का शेड्यूल बनाएं उसमें पानी की मात्रा अच्छी खासी रखें, देखिए, खाना खाते वक्त आपको पानी नहीं पीना है, खाना खाने के आधे से एक घंटे बाद पानी पीना होता है और खाना खाने से आधे घंटे कम से कम पहले पानी पीना होता है। इसके बीच में पानी नहीं पीना चाहिए, नहीं तो नुकसानदायक हो जाता है। लेकिन इसके अलावा आपको पूरे दिन में पानी की अच्छी मात्रा बॉडी को चाहिए होती है, क्योंकि पानी के सहारे हमारे शरीर से गंदगी बाहर निकलता है। इसीलिए पानी उचित मात्रा में ज़रूर पिएं अगर आप अपने आप को स्वस्थ रखना चाहते हैं तो। इसके अलावा ये जो हमने आपको जूस बताए, इनके सहारे अगर पथरी हो गई है तो उसको बाहर निकाल सकते हैं आप शरीर से। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।